Hello student, you have read about democracy and now you will be learn about equality in democracy. तो what is equality in democracy? Democracy में Equality है क्या? तो Democracy में Equality हम देखते हैं तो all Indian citizens are equal, सारे जो भारतीय जो नागरिक हैं वो सभी इक्वल हैं और ऑल इंडियन सिटीजन जो हैं वो सोशली इक्वल हैं स्टेट में। इसका मतलब ये है कि वो कहीं भी गवर्नमेंट जॉब कर सकते हैं, किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में एंटर स्टडी कर सकते हैं और पब्लिक बिल्डिंग में एंटर कर सकते हैं। अनटचेबिलिटी जो है वो इलीगल है, यानी कि छुआछूत हमें नहीं रखना है और ये जो है पनिशेबल है। यदि आप किसी से छुआछूत करते हैं तो आपको पनिशमेंट भी मिल सकती है। तो स्टेट जो है वो किसी भी सिटीजन को कोई स्पेशल टाइटल नहीं देता है जिससे कि उसे समाज में स्पेशल विशेषाधिकार प्राप्त हो। स्टेट के लिए सभी लोग समान हैं, सभी लोग इक्वल हैं। तो Equality के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा है कई लोगों को, जैसे दलित लोग जो हैं उनके साथ भी बहुत भेदभाव होता आया है। लेकिन आज युग बदल रहा है, लोग समझ रहे हैं कि सारे इंसान इक्वल ही हैं, कोई भी छोटा या बड़ा नहीं है किसी भी आधार पे। एक दलित ऑथर हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि जी, इन्होंने एक बुक लिखा है जोनाथन अ दलित्स लाइफ। इसमें उन्होंने एक बच्चे के बारे में लिखा है कि कैसे वो उसे स्कूल में उसे पढ़ाने के बजाय उसे काम करवाना, काम करवाया जाता है, उसे स्कूल के आंगन में पोछा लगवाया जाता है, झाड़ू लगवाया जाता है, पोछा लगवाया जाता है, यही सब काम उससे करवाया जाता है क्योंकि वो दलित ग्रुप से आता है। तो उन्होंने इसमें दलित लोगों की जो लाइफ है, ओरिजिनल लाइफ, उसके बारे में दिखाया है। हालांकि अब सिस्टम बदल चुका है। टी एम एस ऐसा ही एक संघ है, इसका फुल फॉर्म होता है तवा मत्स्य संघ, जिसे कि इनइक्वालिटी का सामना करना पड़ा था और इनको अपने अधिकार के लिए संघर्ष करना पड़ा था। कई हमारे देश में कई लोग ऐसे हैं, देश में क्या वर्ल्ड में भी कई लोग ऐसे हैं, हैं कई जगह पे लोगों को संघर्ष करना पड़ा है अपने अधिकारों को प्राप्त करने के लिए। तो टी एम एस एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें कई फिशिंग जो कोऑपरेटिव्स हैं, बहुत सारे फिशिंग कोऑपरेटिव ने मिलकर के ये टी एम एस ऑर्गेनाइजेशन बनाया है।
और ये जो था, ये टी एम एस ये ट्राइबल्स के द्वारा सेटअप किया गया। वो ट्राइबल्स, वो जनजाति लोग जिन्होंने कि अपना लैंड खो दिया और क्योंकि उनके ज़मीनों पे डैम बन गया, यानी कि वहाँ पे मध्य प्रदेश में एक नदी है तवा, जो कि वहीं पे डैम बना और उस डैम के बनने के कारण और सतपुड़ा फॉरेस्ट में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनने के कारण उनको अपने लैंड से, अपने ज़मीन से हाथ धोना पड़ा और इसके बाद वहाँ से वो हट गए, अपने ज़मीनों को छोड़ना पड़ा, जिसके कारण वो बेरोज़गार हो गए। और इसके कारण फिर ये इन्होंने फिशिंग करके अपना काम चलाया, अपना जो अर्निंग, उनका जो जीवन यापन का जो साधन था वो फिशिंग बन गया, यानी कि मछली पकड़ करके उनको बेचना, यही उनका पेट पालने का वजह बन गया, कारण बन गया। और जो सोर्स ऑफ, बट ये जो सोर्स ऑफ इनकम था, जो कि ये मछली बेच करके कमाते थे, तो ये उस वक्त ख़त्म हो गया जब गवर्नमेंट ने फिशिंग राइट प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन को दे दिया। प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन को दे देने से उनका ये जो फिशिंग जो राइट था वो छिन गया, यानी कि वो जो मछली पकड़ने का जो अधिकार था वो छिन गया और इनका जो कंडीशन था वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया। और जो कंट्रैक्टर्स जो थे उन्होंने दूसरे लेब लेबरर्स को, दूसरे मज़दूरों को, दूसरे एरियाज़ के मज़दूरों को काम दिया और इस वजह से यहाँ जो लोकल पीपल थे तो उनको फिशिंग करने से मना कर दिया गया। तो इसके कारण टीएमएस ग्रुप ने उस ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ प्रोटेस्ट किया, आंदोलन किया उसके खिलाफ और ये डिमांड किया कि जो भी डिस्प्लेस्ड पीपल हैं उनको ये अधिकार मिले कि वो वहाँ पे फिशिंग कर सके, मछली पकड़ सके, उन उससे अपना जीवन यापन कर सके। तो लगातार प्रोटेस्ट के चलते, लगातार विरोध के चलते गवर्नमेंट ने एक कमेटी गठित की और ये कमेटी का सजेशन ये था कि गवर्नमेंट को टीएमएस ग्रुप को ही फिशिंग राइट दे देना चाहिए। और इस तरह से कुछ सालों में ही टीएमएस जो था वो इम्प्रूव हो गया और अब यहाँ लोगों को उतनी प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं, उनके जीवन यापन का तरीका जो था, साधन जो था वो मिल गया। तो गवर्नमेंट जो है वो बीच बीच में कई Equality को प्रमोट करने के लिए स्कीम लाते रहती है।
इसके कारण जिन लोगों के साथ अनइक्वल ट्रीटमेंट होता है तो उनको एडवांटेज देती है और उनके खिलाफ लॉ भी बनाती है, नियम भी बनाती है। जैसे कि जो दलित लोग हैं तो इनको सोसाइटी में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मतलब कि इनको डिसएडवांटेज मिलता है, यानी कि इनके साथ कुछ गलत ही होता है। तो इसके लिए भी सरकार ने सोसाइटी सरकार ने इनके लिए भी कुछ स्पेशल बेनिफिट दी हैं। गवर्नमेंट ने और भी कई स्कीम चलाए हैं, जैसे कि स्कूलों में मिड डे मील योजना। तो मिड डे मील जो है, मिड डे मील का ये एडवांटेज है कि कई पुअर चिल्ड्रन, चाहे वो किसी कास्ट के भी हों, तो वो यहाँ पे यदि उनको घर में इनफ फूड नहीं मिलता है, पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं मिलता है, तो वो स्कूल में मील प्राप्त करने के लिए, फ्री मील प्राप्त करने के लिए, फ्री भोजन प्राप्त करने के लिए वो आ सकते हैं, इंकरेज किए इंकरेज किए जाते हैं और इस वजह से वो उनका एडमिशन भी स्कूल में हो जाता है, वो पढ़ाई भी कर सकते हैं। और स्कूल में मिड डे मील चलाने का ये भी एक कारण है कि जो सारे जो कास्ट के लोग होते हैं वो स्कूल में ही पढ़ते हैं। सारे कास्ट के बच्चे जो होते हैं स्कूल में ही आते हैं और बच्चे जो हैं ज़्यादा सीखते हैं, जल्दी सीखते हैं। और जब सारे बच्चे एक साथ मिल कर के भोजन करते हैं तो इससे वो जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है, यानी जातिगत जो भेदभाव होता है, ये बच्चों के मन से हट जाता है। और इन्हीं सब चीज़ों के लिए यहाँ तक कि स्कूल में दलित वुमेन को भी एम्प्लॉय किया जाता है मील को कुक करने के लिए, भोजन को पकाने के लिए। और ये सारा जो है वो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को रोकता है। तो inequality in other democratic country, हम डेमोक्रेटिक अदर डेमोक्रेटिक कंट्री में इनइक्वालिटी क्या है, तो आ, इंडिया में सोशल जो इनइक्वालिटी है वो यूनिक नहीं है, मतलब कि सिर्फ इनइक्वालिटी इंडिया में ही नहीं होता है, बल्कि ये इनइक्वालिटी और भी डेमोक्रेटिक कंट्री में होते हैं। एग्जाम्पल के लिए अभी भी जो डिस्क्रिमिनेशन है अफ्रीकन अमेरिकन के साथ यूएसए में, यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में अफ्रीकन अमेरिकन के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, उनको डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। और ये ट्रू है कि सिविल राइट मूवमेंट, इसी के लिए सिविल राइट मूवमेंट हुआ था नाइनटीन फिफ्टीज़ में और civil right act of 1964 pass हुआ था, जिसमें कि रेस, कलर यानी कि जाति और रंग, रंग रूप, धर्म और नेशनल ओरिजिन यानी कि वो किस कंट्री से वो मतलब उसकी उत्पत्ति हुई है, किस कंट्री में उसने जन्म लिया है या किस कंट्री से वो बिलोंग करता है, तो इसके आधार पे यहाँ पे भेदभाव करना वो मना किया गया। कौन से राइट के, कौन से एक्ट के तहत? तो सिविल राइट एक्ट 1964 के तहत ये सारी चीज़ें रेस, कलर, रिलीजन और नेशनल ओरिजिन पे जो भी बेस्ट डिस्क्रिमिनेशन है उसको हटा दिया गया। हालाँकि इंडिया में अभी भी जो है Equality के लिए कई जगह स्ट्रगल्स हो ही रहा है, कुछ लोग स्ट्रगल कर ही रहे हैं और वर्ल्ड के कई ऐसे जगह हैं, कई ऐसे प्लेस हैं, कई ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ पे अभी भी इनइक्वालिटी है और जो स्ट्रगल फॉर जो Equality है यानी कि जो समानता के लिए जो संघर्ष है ये आवश्यक है।